Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे दो क्वेश्चंस जो पूछे गए हैं 2019 में CHS entrance के एग्जाम में। ओके, तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर है नाइन्थ क्वेश्चन, और इसके पहले मैंने एट क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, तो इसके पहले वाले वीडियो जो आप देखे होंगे तो देख लीजिएगा, नहीं देखे होंगे तो। और चलिए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। और व्हील हैज डायमीटर 84 सेंटीमीटर। एक व्हील है, एक पहिया है और उसका डायमीटर दे दिया है, ठीक है। उसका डायमीटर आपको ये डायमीटर पता है, और हम जानते हैं कि डायमीटर दे दिया है, यदि डी बराबर दे दिया है 84 सेंटीमीटर, मतलब कि टू आर बराबर दे दिया है 84 centimetre, means we can calculate R. R बराबर हो जाएगा क्या, 84 अपान टू, टू वन जा टू और टू फोर जा एंड टू टू जा, मीन्स 42 सेंटीमीटर हो जाएगा क्या रेडियस। अब क्या कर रहा है कि हाउ मेनी कंप्लीट रिवोल्यूशंस, अब कितने कंप्लीट रिवोल्यूशंस ये जो व्हील है करेगा, it should take to cover 792 metres, मतलब कि 792 मीटर्स जाने के लिए कितने रिवोल्यूशंस इसको करना चाहिए। तो अब ध्यान दीजिएगा, टोटल डिस्टेंस जो दिया हुआ है वो हम लिख लेते हैं। टोटल डिस्टेंस जो उसे ट्रेवल करना है ये आपका 792 मीटर्स। अब ध्यान दीजिएगा ये मीटर में दिया हुआ है और यहाँ सेंटीमीटर में रेडियस है, तो सबको सेंटीमीटर में कर लीजिए ना, यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लीजिए पहले 792 और डबल जीरो बढ़ा दीजिए, सेंटीमीटर हो गया। इतने सेंटीमीटर जाना है उसको, टोटल डिस्टेंस ट्रेवल करना है इस व्हील को, तो कितने रिवोल्यूशन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर कॉन्सेप्ट ये है कि एक रोटेशन में या फिर एक रिवोल्यूशन में ये जो व्हील है कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा वो फाइंड कर लीजिए पहले। तो एक रिवोल्यूशन में, in one revolution, one revolution में जो डिस्टेंस ट्रेवल होगा, डिस्टेंस जो ट्रेवल होगा, distance travelled, distance travelled by wheel, तो वो होगा कितना, जितना उस सरकमफ्रेंस, जितना उस व्हील का सरकमफ्रेंस है उतना ही डिस्टेंस ट्रेवल करेगा एक रिवोल्यूशन में, है कि नहीं। और वो होगा टू पाई आर. तो टू पाई आर जो है उतना डिस्टेंस है जो एक रिवोल्यूशन में कर रहा है। हमें पता करना है कि कितने रिवोल्यूशन में इतना सेंटीमीटर चला जाएगा, तो हम मान लेते हैं कि एन रिवोल्यूशन में चला जाएगा। यदि एक रिवोल्यूशन में टू पाई आर डिस्टेंस चल रहा है तो एन रिवोल्यूशन में कितना जाएगा, two pi r, n into two pi r, multiply करना पड़ेगा। मतलब कि एक रिवोल्यूशन में two pi r, then n revolution में कितना, एन रिवोल्यूशन में n into two pi r, और ये पूरा जो डिस्टेंस होगा वो कितना आएगा, सेवन नाइन टू डबल जीरो इतना आएगा। और यहाँ से हम निकाल लेंगे आर रेडियस पता ही है, तो एन की वैल्यू निकल जाएगी। तो एन इंटू टू इंटू यहाँ हो जाएगा twenty two by seven into r की वैल्यू है फोर्टी टू ओके, तो सेवन वन जा सेवन और सेवन सिक्स जा फोर्टी टू हो जाएगा और हमारा ये seven nine two double zero रहेगा ही। तो एन की वैल्यू निकालनी है आपको, तो ये सब कुछ ट्रांसपोज कर दीजिए, राइट साइड में डिवाइड हो जाएगा यहाँ पे, तो ये इतना अपान हो जाएगा two multiplied by twenty two multiplied by six. अब ये कट जाएगा आराम से, तो कैंसिल करिए, पहले कटाते हैं इलेवन से, तो इलेवन टू जा ट्वेंटी टू और इलेवन सेवन जा सेवेंटी सेवन और दो बचा इलेवन टू जा ट्वेंटी टू और डबल जीरो। अब कटाते हैं सिक्स से, सिक्स वन जा सिक्स और यहाँ कटेगा तो सिक्स वन जा सिक्स मिलेगा, सिक्स वन जा सिक्स कितना बचा ट्वेल्व हो गया, सिक्स टू जा ट्वेल्व डबल जीरो। अब यहाँ पे टू से करिए, टू सिक्स जा six hundred and two one जा, ठीक है, ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड। आपका आएगा answer three hundred, N is the three hundred, मतलब कि क्वेश्चन नंबर ये ऑप्शन नंबर थ्री जो है करेक्ट है। तो मतलब कि आपको ये सॉल्व हो गया। अब चलते हैं question number ten. The length of minute hand of a clock is fourteen centimetre. मतलब एक क्लॉक है, एक घड़ी है और उसमें एक मिनट हैंड है, मिनट हैंड का लेंथ दे दिया है, ठीक है, इसका लेंथ है कितना फोर्टीन सेंटीमीटर, ये आपका है फोर्टीन सेंटीमीटर, ठीक है, इसकी लंबाई। अब करेगी the area swept by the minute hand. अब जो मिनट हैंड है कितना एरिया स्वेप्ट करेगी, कितना एरिया कवर करेगी इन वन मिनट, एक मिनट में। मतलब जब एक मिनट बीतेगा तो ये जो एरिया कवर करेगी यहाँ से लेकर के यहाँ तक मूव करने में, यहाँ इस पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाने में, उसका जो टिप जब जाएगा ए से बी तक, तो कितना ये एरिया कवर करेगा, ये वाला जो एरिया है वही पूछा है, what is what will be this area. सबसे पहले पहले क्या करना है आपको कि आपको ये एंगल पता करना है कि ये कितना एंगल मूव करेगा एक मिनट में, मतलब कि ये मिनट हैंड जो है एक मिनट में कितना एंगल मूव करेगा, ये जो एंगल बना रहा है यहाँ पर वो एंगल फाइंड करना है। तो हम जानते हैं कि 60 मिनट्स में 60 मिनट्स में क्या होता है, जो मिनट हैंड है वो एक रोटेशन लगा लेता है पूरा कंप्लीट, एक रोटेशन, मतलब कि 360 डिग्रीज डिग्रीज जो है मूव कर जाता है। तो एक मिनट में कितना करेगा, यहाँ से निकाल लेंगे यूनिटरी मेथड से, तो एक मिनट में मूव करेगा 360 अपान 60, तो ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया, सिक्स सिक्स जा, मतलब कि सिक्स डिग्री, मतलब कि एक मिनट में सिक्स डिग्री अमाउंट का रोटेशन कर ले रही है। मतलब कि ये जो बना है पार्ट ना, जो एरिया बनेगा उसका एंगल पता चल गया। मतलब कि मान लीजिए कि यहाँ पर ये है आपका 14 सेंटीमीटर का ये है और ये एंगल आपका है सिक्स डिग्री, ये आपका सिक्स डिग्री पता चल गया है कि सिक्स डिग्री है और यहाँ से यहाँ तक आती है ये, ठीक है। तो हमें बस बताना है कि ये एरिया कितना होगा। तो कैसे फाइंड करेंगे, तो हमें करना क्या होगा कि हमें देखना होगा कि एंगल के अनुसार एरिया कैसे वेरी करता है। हम ये जानते हैं कि ये जो मिनट हैंड है वह वह जो है थ्री सिक्सटी डिग्रीज मूव करने पर कितना एरिया कवर करेगा, पाई आर स्क्वायर इतना कवर करेगा। पाई आर स्क्वायर क्या होता है, इस पूरे सर्कल का एरिया, मतलब कि ये जब थ्री सिक्सटी डिग्री मूव करेगा तो क्या होगा, ये पूरा कंप्लीट कवर कर लेगा ना इतना। ये पूरा थ्री सिक्सटी कितना होता है, पूरा इतना होता है थ्री सिक्सटी डिग्री। तो थ्री सिक्सटी डिग्री जब मूव करेगा ये मिनट हैंड तो पाई आर स्क्वायर अमाउंट की एरिया जो है कवर कर लेगा। तो अब यहाँ से निकाल सकते हैं कि सिक्स डिग्री का कितना होगा यूनिटरी मेथड से, ठीक है। तो यहाँ पर आप निकाल लीजिए कि एक डिग्री मूव करने के लिए कितना मतलब लगेगा, कितना एरिया होगा। मैंने एक डिग्री जब मूव करेगा ये जो मिनट हैंड तो कितना एरिया शिफ्ट करेगा, तो pi r square upon three sixty divide कर देंगे थ्री सिक्सटी से मिल जाएगा। अब वन डिग्री का मिल गया तो सिक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपको जो है सिक्स डिग्री की एरिया मिल जाएगी। तो सिक्स डिग्री का एरिया निकालने के लिए पाई आर स्क्वायर अपान ये थ्री सिक्सटी तो रहेगा जैसे इंटू सिक्स करना पड़ेगा। तो अब ये जो निकलेगा सिक्स डिग्री के मूव करने के कारण जो ये एरिया शिफ्ट करेगा वो निकल जाएगा यहाँ से। सिक्स वन जा सिक्स और यहाँ हो जाएगा सिक्सटी सिक्स। अब यहाँ आर की वैल्यू रख दीजिए और ये ट्वेंटी टू बाई सेवन हो जाएगा तो सेवन नीचे आ जाएगा और into r square, r square कितना है फोर्टीन है यहाँ पर, तो यहाँ लिख देंगे फोर्टीन इंटू फोर्टीन, ठीक है। ओके, यहाँ पर फोर्टीन इंटू फोर्टीन हो जाएगा और उसके बाद नीचे जो है सेवन आ गया है और ये सिक्सटी पहले से है, तो अब ये सॉल्व कर लेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पर हो जाएगा सेवन वन जा सेवन और सेवन टू जा फोर्टीन एंड यहाँ से हो जाएगा टू वन जा टू और यहाँ जो है टू थर्टी हो जाएगा। फिर टू से कटाएंगे टू वन जा टू एंड यहाँ टू से होगा तो कितना आएगा फिफ्टीन हो जाएगा एंड अब नहीं कट पाएगा, थ्री से नहीं कट पाएगा। ओके, इलेवन फोर्टीन का कितना होता है, अब यहाँ मल्टीप्लाई कर लीजिए इलेवन एंड फोर्टीन में तो मिल जाएगा आपको फोर फाइव एंड वन ये मिलेगा। और डिवाइड करेंगे फिफ्टीन से, जब डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए फिफ्टीन से डिवाइड करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर कर लेते हैं तो वन हंड्रेड फिफ्टी फोर में डिवाइड करना है फिफ्टीन से, तो एक बार जाएगा फिफ्टीन टाइम्स, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। और आप फोर को उतारेंगे, फोर में नहीं जा पाएगा, जीरो बढ़ाना पड़ेगा, फिर डेसिमल बढ़ाना पड़ेगा, तब जाकर यहाँ जीरो बढ़ेगा। तो फिफ्टीन से ले जाएंगे अब, फिर, फिफ्टीन टू जा थर्टी, दो बार में जाएगा यहाँ पर, फिफ्टीन टू जा ये हो जाएगा थर्टी और ये बचेगा आपका वन जीरो टेन, और फिर टेन में जाएंगे नहीं जा पाएगा तो जीरो बढ़ाना पड़ेगा और पंद्रह फिफ्टीन सिक्स जा नाइन्टी होता है, फिफ्टीन सिक्स जा हो जाएगा ये नाइन्टी। अब ये टेन बचेगा, फिर से जाएगा सिक्स टाइम्स में, मतलब कि टेन पॉइंट टू सिक्स के आसपास आएगा। यही आपका पहला वाला ऑप्शन जो है करेक्ट है, टेन पॉइंट टू सिक्स। ओके, तो ये आपके दो क्वेश्चंस थे जो CHS entrance में पूछा गए हैं। तो मतलब ध्यान दीजिएगा कैसे पूछा है, थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन होता है, लेकिन फिर भी आप थोड़ा मेहनत करेंगे तो बिल्कुल कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, सिंपल ही होता है। क्लास एट्थ लेवल का ये है दोनों। ओके, तो अच्छा लगा सोल्यूशन तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर करिए, और कोई भी डाउट होता है तो जरूर लिखिए कमेंट बॉक्स में। Thank you so much, bye.